हेलो दोस्तों, मैं Pratibha Barhate मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। Maharashtra स्टेट का जो ट्वेल्थ ट्वेल्व का An Astrologer's Day first lesson है, उसका जो grammar topic A for word usage है वो आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ। लेकिन उसके पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। चलिए ग्रामर टॉपिक देखते हैं।
The power of his eyes was considerably enhanced. यहाँ पे देखेंगे इनहांस जो है वो वर्ब की तरह है और कंसिडरेबली जो है वो एडवर्ब है और इनहांसमेंट जो है ये नाउन है। तो जब भी हमें नाउन को चेंज करना, मतलब नाउन को डालना है, तो हमें नाउन को रिप्रेजेंट करने वाला जो एडजेक्टिव रहता है उसे भी हमें चेंज करना पड़ता है। इसीलिए यह सेंटेंस में कंसिडरेबल की, कंसिडरेबली के जगह पे हमने कंसिडरेबल यूज़ किया है। तो चलिए अब नेक्स्ट सेंटेंस देख लेते हैं। He had a working analysis of a mankind's troubles. ये सेंटेंस में हैड जो है ये बिलोंग को, हैव को रिप्रेजेंट, हैव मतलब मेरे पास कोई भी चीज़ है तो उसको रिप्रेजेंट करता है, और वह चीज़ अगर वर्क कर रही है तो वर्किंग के जगह पे अगर हमको वर्क डालना है, पास्ट टेंस डालना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, it worked करना पड़ेगा, नहीं तो that worked करना पड़ेगा। तो यहाँ पे इन लोगों ने दैट मतलब हमने आंसर में that work लिखा है, लेकिन आप it work भी लिख सकते।
सकते हैं। और वर्किंग ये जो वर्ड है ये जरन होने के कारण हमें दो सेंटेंस में फॉर्म करना पड़ता है और इसलिए that use किया।
चलिए अब थर्ड सेंटेंस देख लेते हैं। He knew what was going to happen to himself next minute. Happening हमें हैपन की जगह पे लिखना है, लेकिन अगर आपने यहाँ इस सेंटेंस में गौर से देखा तो गोइंग टू जो है एक फ्रेज है और फ्रेज को निकाल के हम लोग वहाँ पे हैपनिंग नहीं लिख सकते हैं, उससे सेंटेंस पूरा बिगड़ जाएगा। इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो फ्यूचर आप लोगों को पता है कि वॉज गोइंग जो है ये कंटिन्यूस पास्ट मतलब पास्ट कंटिन्यूस टेंस है, तो इसीलिए हमको कंटिन्यूस टेंस ही लेना पड़ेगा। और नेक्स्ट मिनट है इसलिए हम प्रेजेंट तो नहीं ले सकते हैं, हमें फ्यूचर ही लेना पड़ेगा और फ्यूचर के लिए विल भी आएगा और वहाँ पे फिर गोइंग टू रिमूव हो जाएगा और उसके जगह पे what will be happening to himself next minute लिखना पड़ेगा। चलिए अब चलते हैं फोर्थ वाला sentence. If you find my answer satisfactory will you give me five rupees. और सेटिस्फैक्शन, सेटिस्फैक्टरी की जगह पे हमें सेटिस्फैक्शन लिखना है। सेटिस्फाई, सेटिस्फैक्शन, सेटिस्फैक्टरी, सेटिस्फैक्टरीली, ये सारे सेटिस्फाई के क्या है, ये verb, adverb, adjective and noun types है और फॉर्म्स है।
तो सेटिस्फैक्शन नाउन है, ये सेटिस्फैक्शन जो है ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो होता है इसे अगर सेंटेंस में डालना है इसे, तो हमें कोई भी प्रेपोजिशन हमें यूज़ करना पड़ेगा। और इसीलिए आंसर में जब हम सेटिस्फैक्टरी को डिलीट कर रहे हैं और उसकी जगह पे सेटिस्फैक्शन ला रहे हैं तो इसीलिए हमें इन प्रेपोजिशन लिखना पड़ेगा। फिफ्थ सेंटेंस में भी वही है, रिग्रेटफुली जो है ये एडजेक्टिव है और रिग्रेट जो है ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। और मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन को अगर आपको सेंटेंस में यूज़ करना है तो एडजेक्टिव की प्लेस पे अगर यूज़ करना है तो हमें कोई भी प्रेपोजिशन उसको ऐड करना पड़ेगा। जैसे लास्ट टाइम ने हमने इन किया था, यहाँ पे हम विद करेंगे। चलिए देखते हैं six sentence. It was a bewildering criss cross of light rays. तो दोस्तों यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सिंपल पास्ट टेंस है। जैसे हमने लास्ट टाइम में देखा था हैड था, हैड ए वर्किंग एनालिसिस था, तो यहाँ पे वॉज ए बिवाइल्डरिंग है। तो यहाँ पे हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, जो ऑब्जेक्ट है उसको पैसिव वॉइस में, पैसिव वॉइस में करना पड़ेगा। The criss cross of light rays was bewildered by it, लेकिन यहाँ पे बाय इट नहीं भी लिखेगा तो चलेगा। सेवन सेंटेंस में फिर से एंथुसियाज्म जो है ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है और हमेशा की तरह एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो होता है वो कोई भी प्रेपोजिशन से ज्वाइन किया होता है, जैसे कि यहाँ पे बाय है और हमें हमें यहाँ पे एडवर्ब लगाना है। एडवर्ब के लिए हम देखेंगे तो एक्सक्लेम्ड और ओवरवेल्म्ड यहाँ पे दो वर्ब निकलते हैं, इसलिए ओवरवेल्म्ड को हटा देंगे और एक्सक्लेम के बाद में हम एंथुसियास्टिकली लिख देंगे। चलिए अब देखते हैं next sentence eight number, to kill and killing. ये दोनों भी टू किल जो है ये इन्फिनेटिव है और किलिंग जो है ये जेरंड है। अगर आपने ग्रामर को स्टडी किया होगा तो दोनों का मीनिंग एक ही आता है, इसलिए यहाँ पे टू किल निकाल के किलिंग कर सकते हैं। ये वाला सेंटेंस सिंपल फ्यूचर है। यहाँ पे प्रिपेयर जो है ये फ्यूचर का जो वर्ब होता है वो है, इसका मतलब होता है बिगिन नहीं तो स्टार्ट। तो आप आंसर में अगर प्रिपरेशन आपको लिखना है तो आप आई विल स्टार्ट लिख सकते हैं, आई विल बिगिन लिख सकते हैं, I will start the preparation of some rice stuff for her, नहीं तो I will begin the preparation of some rice stuff for her, ये भी करेक्ट आंसर है। इस सेंटेंस में ग्रोन एंड हियरिंग ये दो वर्ब है। जो ग्रोन है ये मेन वर्ब है और हियरिंग जो है ये जेरंड है। तो जेरंड को अगर आपको सेंटेंस से निकालना है तो आपको पहले दो सेंटेंस बनाने पड़ेंगे। The other groan and he heard it, we heard it, ऐसे भी आप लिख सकते हैं। तो when we heard it the other groan, ये भी हो सकता है। देखिए वीडियो बनाने के लिए बहुत टाइम लगता है। आप वीडियो पूरा देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, comment कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और पूरा वीडियो देखने के लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद हूँ।